हाई गाई दिस तौकिर आलम हेर तोड़े वी आ गोई तो लर्न हाव तो प्रोनाउंस लेटर टी एच फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि लेटर टी एच का क्या आवाज होता है जैसा कि आप जानते हैं टी एच का आवाज द और थ दोनों होता है तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि कब हमें टी एच का आवाज थ कहना है और कब हमें द कहना है तो चलिए फ्रेंड्स इस्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकान को प्रेस कीजिए ताकि मेरा रेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकेए Friends, जब TH के बाद E, I, Y हो तो TH का आवाज THE होता है जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने कुछ examples लिखा हुआ है जैसे यहाँ मैंने लिखा है TH और TH के बाद आया है E तो यहाँ TH का आवाज होगा THE जैसे हम इसे कहते हैं another और आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ TH आया है और TH के बाद यहाँ पर आया है I तो यहाँ TH का आवाज होगा THE हम इसे कहते हैं this आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ टी एज लिखा हुआ है और टीएज के बार sait ही तो जब टीएज के बार सले ही यह मिदीत यह या या वाई 12 य सबम्राइज हो तो कि अवाज फॉता है हम इसे कहें ब्र्दर कि यहां टीएज के बार है तो हम इसे कहेंगे father, यहां T.S. के बाद E है, हम इसे कहेंगे mother, यहां T.S. के बाद E है, हम इसे कहेंगे other, यहां T.S. के बाद E आया है, तो हम इसे कहेंगे gather, यहां T.S. के बाद Y है, हम इसे कहेंगे the, यहां T.S. के बाद Y आया हुआ है, हम इसे कहेंगे worthy, यहां T.S. के बा यह आग आया हुआ है को थो टक का आवाज होता है रूल्स के ड्रती होता है तो कुछ ऐसे वर्ड्स हैॉ इना जहां बात रूलके ठीक उल्टक उल्टा होता है यानि वहाँ रूल कुछ और कहता है और बाते कुछ और होती है जैसे एक्वार्ड फ्रेंड्स दाउ यहाँ पर आप देख सकते हैं ठ के बाद हो आया है फिर भी यहाँ ठ का आवाज द होता है इसे हम एक्सेप्शन कहते हैं आयो फ्रेंड्स अब ठ का अगला आवाज देखें जब ठ के बाद A, O, U हो तो T, H का आवाज ठ होता है इसके साथ आप ये भी सीखें कि जब किसी वार्ड के लाष्ट में ठ आया हो तो T, H का आवाज ठ होता है यानि अगर मैं बात मिला कर कहूं, तो मैं कह सकता हूं, जब TH के बाद AOU आया हो, या TH last में आया हो, तो TH का आवाज TH होता है, जैसे, आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर TH लिखा हुआ है, और TH के बाद आया है O, इसे हम कहेंगे आथर, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर TH last में आया हुआ है, तो यहाँ TH का आवाज होगा TH, हम कहेंगे बीनीथ, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर TH last में आया हुआ है, हम कहेंगे cloth, यहाँ पर TH last में आया हुआ है, हम कहेंगे off, यहाँ पर TH last में है, हम कहेंगे health, चुकि यहाँ पर TH last में है, इसल यह है टीयज का आवाज थभ होगा आप यह देख सकते हैं हम इसे कहेंusta आप यहां देख सकते हैं तो यह है पर आवाज होगा थभ हम कहींगी ग्रोफ लेकिन फ्रेंड्सस जैसा कि आप जानते हैं रूल्स के एकषप्समन होते हैं तोallows यह ह्लार श्राभेज एस कुछ ऐसे वर्ट्स हैं जहां पर रूल फॉलो नहीं होता उसे आपको प्रैक्टिस के जड़ी सीखना होगा जैसे जैसा कि मैंने कहा अगर टीज के बाद ए आये तो टीज का आवाज होगा था लेकिन आप यहां देख सकते हैं यहां टीज के बाद ए आया है फिर भी यहां ट टीज के बाद अगर ओ आये तो उसका आवाज होता है था लेकिन यहां पर टीज का आवाज द है क्योंकि यह सभी वर्ट्स एक्सेप्शन हैं हम इसे कहते हैं दोज आप यहां देख सकते टीज के बाद आया हुआ हुआ है और मैंने आपको पिछला रूल में सिखाया जब फिर बाद वर यही हो तो टीज का आवाज द होता है तो यहां ऐया हुआ हुआ है फिर यहां जाए जाए हुआ हम इसे कहते हैं त iedereen आ Гहां आया हुआ है और मैंने अपने पिछले निया में बताया, जब TH के बाद E, I, Y हो तो TH का आवाज द होता है, लेकिन हम इसको कहते हैं थीम, यानि यहाँ TH का आवाज द नहीं, बलकि यहाँ TH का आवाज था होता है, आप यहाँ देख सकते हैं, TH के बाद Y आया हुआ है, तो अगर रूल के अकॉर्डि इसे हम कहते हैं Length ही, और इसे हम कहते हैं Fifth ही, तो फ्रेंड्स यह सभी words exception कहलाते हैं, इन्हें आप खास तोर पर याद रखेंगे, तो उमीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको TH का आवाज समझ में आया होगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज शेर जरू कीजेगा, फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे की SC का sound क्या होता है, या SC का आवाज कैसे समझें, फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं SC का दो आवाज होता है, पहला स और दूसरा अस्क, तो चलिए एके करके देखें कि कब आपको SC का आवाज स कहना है, और स्टार्ट करते हैं, फ्रेंड्स, जब SC के बाद E, I, Y हो तो SC का आवाज स होता है, फ्रेंड्स, मैंने यहां पर तीरे एक्जांपर्स लिखा हुआ है, ताकि आपको अच्छे से समझा सकूँ, आप देख सकते हैं, यहां पर SC आया हुआ है, और SC के बाद E आया है, तो जब SC के बाद E आता है, तो SC का आवाज स होता है, हम इसे कहेंगे सीम, आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर SC आया है, और SC के बाद Y आया है, तो जब SC के बाद Y आता है, तो SC का आवाज होता है स, हम इसे कहेंगे साइड्स, आप यहां देख सकते हैं, SC आया है, और SC के बाद कोई कानंसोनेट हो तो आफ्क होता है जैसे आप यहांपड़ देख सकते हैं Friends, मैंने यह आपर SC लिखा है, और SC के बाद आया है U, तो जब SC के बाद U आता है, तो SC का आवाज अस्क होता है, हम इसे कहते हैं Rescue, आप यहां देख सकते हैं, यहां SC आया है, उसके बाद आया है O, तो जब SC के बाद O आता है, तो SC का आवाज होता है अस्क, हम हम इसे कहेंगे score यहां SC आया है और SC के बाद एक consonant आया है तो जब SC के बाद कोई consonant आ जाया है तो SC का आवाज होगा अर्सक हम कहेंगे scroll आप यहां देख सकते हैं SC के बाद एक consonant आया है हम कहते है În scrim . हम कहते है 지금 scratch यहा ऐसी के बाद सबंदनी के बाद यह आया है और जब ऐसी के बाद यह आता है तो हम सी का आवाज आज़क्क कहते है यानी हम कहेंगे scan। यहाँ भी SC के बाद एक Consolent आया हुआ है, Îसलिए SC कऐ आवाज अस्क होगा हम कहेंगेScript यहाँ SC एसी के बाद U आया है तो जब SC के बाद U आता है तो SC का आवाज अस्क होता है हम कहेंगे turns यह SC के बाद A आया है इसलिए हम इसेoncesourse 인's cabele बोलेंगे तो friends, उम्मीद करता हूँ कि ये बात आपको समझ में आया कि जब SC के बाद A, O, U या कोई consonant हो तो SC का आवाज अस्क होगा आएए friends, अगला रूल देखें Friends, आएए SC का लाश्ट रूल देखें जब SC के बाद I, E, N या I, O, U, S हो तो SC का आवाज श, होता है जैसे, आप यहां देख सकते हैं यहां पर SC लिखा हुआ है और उसके बाद I, O, U, S आया हुआ है तो यहां SC का आवाज श, होगा इसे हम कहते हैं कार्सस आप यहां देख सकते हैं यहां पर SC लिखा हुआ है और SC के बाद आया है I, O, U, S इसलिए इस word का आवाज होता है लशश, आप यहां देख सकते हैं, यहां ऐसी लिखा है और ऐसी के बाद IEN आया है, तो जैसा कि आप जानते हैं अगर ऐसी के बाद IEN आये, तो ऐसी का आवाज शव होता है, और इसका आवाज है कांशश, तो उमीद करता हूं friends कि आपको यह समझ में आया कि अगर ऐसी के बाद IEN या IOSPO, तो ऐसी का आवाज शव होगा, friends अगर आपको यह लेशन समझ में आया, तो बताएं, यहां ऐसी का आवाज क्या है, मतलब क्या यहां ऐसी का आवाज सव या अस्क या शव है, आंसर जरूर दीजेगा, मैं आपके आंसर का वे वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इसे अभी शेयर किजेगा, मैरे confidence के लिए ताकि मैं हर रोज आपके लिए एक नया लेशन ला सकूँ, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए, बाए